नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel active academy पर। तो आज हम एक और शानदार वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हैं, जो आपके political science के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस की जो सीरीज चल रही है उसी के अंदर एक और नया पार्ट लेके आए हैं। तो आज का अपना पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के एक स्वतंत्र कार्यालय का प्रावधान करता है? तो जो आपका महालेखक का जो स्वतंत्र कार्यकाल है, महालेखक का जो पद है, वो आपका अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस के अंदर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक के कर्तव्यों और शक्तियों से संबंधित है? अनुच्छेद एक सौ पैंसठ, एक सौ साठ, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास। तो अनुच्छेद एक सौ अड़तालीस में जो है आपका महालेखक का पद दिया गया है और महालेखक की कर्तव्यों और शक्तियां जो हैं वो आपकी अनुच्छेद एक सौ उनचास में दी गई हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में कहा गया है कि किसी राज्य के राज्यपाल नियुक्त होने के लिए किसी व्यक्ति द्वारा निम्नलिखित में से कौन सी योग्यताएं पूरी की जानी चाहिए? तो इसके अंदर जो है आपकी उसे एक भारतीय नागरिक होना चाहिए, ये सही है। उसने पैंतीस वर्ष की आयु पूरी कर ली हो, ये दोनों आपके जो हैं राइट हैं। तो इसके अंदर जो आपका ऑप्शन सी है वो राइट रहने वाला है। संविधान के भाग छह में अनुच्छेद खालिस्तान विधायिका के गठन, संरचना, अवधि, अधिकारियों, प्रक्रियाओं, विशेषाधिकारों, शक्तियां आदि से संबंधित है। जो आपकी विधायिका है, तो विधायिका आपकी एक सौ अड़सठ अनुच्छेद एक सौ अड़सठ के अंदर जो है आपका विधान मंडलों का गठन दिया गया है। विधान मंडलों का गठन है वो आपका अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में दिया गया है। तो अनुच्छेद एक सौ अड़सठ से दो सौ बारह जो है आपकी विधायिका के गठन, संरचना, अवधि, उससे शक्तियां, उन सभी से संबंधित हैं। तो आपका ऑप्शन बी राइट रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस के अनुसार खालिस्तान का अर्थ है ग्रामीण क्षेत्रों के लिए अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ख के अधीन गठित सशक्त शासन वाली एक संस्थान है। तो अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ख के अंदर है वो आपकी पंचायतें आती हैं। अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस जो है आपका वो आपका पंचायतों से संबंधित अनुच्छेद है। पंचायतों से संबंधित जो अनुच्छेद है वो आपका दो सौ तैंतालीस है। दो सौ तैंतालीस ख के अंदर आपकी पंचायतें आती हैं। दो सौ तैंतालीस क दो सौ तैंतालीस क के अंदर आपकी ग्राम सभा जो है वो दो सौ तैंतालीस क के अंदर आती है। और नगर पालिकाओं का गठन दो सौ तैंतालीस थ के अंदर जो है आपकी नगर पालिकाओं का गठन दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद चुनावों की सूचना निर्देशन के बारे में है? तो जो आपका अनुच्छेद तीन सौ चौबीस तीन सौ चौबीस के अंदर जो दिया गया है निर्वाचनों के अधीक्षक और निर्देशन के नियंत्रण का निर्वाचन आयोग के अधीन जो है आपका चुनाव की सूचना निर्देशन जो भी है वो आपका अनुच्छेद तीन सौ चौबीस के अंदर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, आपातकाल के दौरान किन मौलिक अधिकारों का निलंबन नहीं किया जा सकता? अनुच्छेद सोलह, सत्रह, चौदह, पंद्रह या फिर बीस, इक्कीस, एक से उन्नीस। तो आपका जो अनुच्छेद बीस से बीस और इक्कीस ये आपका राइट रहने वाला है। कल की वीडियो में भी हमने देखा था अनुच्छेद बीस, अनुच्छेद बीस जो है आपकी अपराधों के लिए कुछ दो दो सिद्धियों के अंदर जो आपको संरक्षण प्रदान होता है, और अनुच्छेद इक्कीस के अंदर जो है आपकी प्राण और दैहिक स्वतंत्रता दी गई है। तो जो आपातकाल की स्थिति में आपके ये दोनों अनुच्छेद निलंबित नहीं होते हैं। आपातकाल की बात करें तो आपका जो आपातकाल है वो अनुच्छेद तीन सौ बावन में दिया गया है। आपातकाल जो है आपका अनुच्छेद तीन सौ बावन में। वहीं वित्तीय आपातकाल की बात करें, वित्तीय आपातकाल जो है आपका तीन सौ साठ में दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में अंतिम अनुच्छेद की संख्या कितनी है? तो अनुच्छेदों की संख्या पूछी गई है। तो भारतीय संविधान में कुल तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची संघ, राज्य और समवर्ती सूची से संबंधित है? तो संघ, राज्य और समवर्ती सूची से संबंधित जो आपकी अनुसूची है वो आपकी अनुसूची सातवीं अनुसूची जो है आपकी राज्य और केंद्र सरकार के जो शक्तियों का बंटवारा है वो आपकी सातवीं अनुसूची के अंदर किया गया है, जिसके अंदर संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची दी गई है। वहीं जो आपकी ग्यारहवीं अनुसूची है उसकी बात करें तो वो आपकी पंचायतों से संबंधित अनुसूची है। पंचायतों से संबंधित अनुसूची ग्यारहवीं है। नौवीं अनुसूची की बात करें तो आपकी नौवीं अनुसूची जो है आपकी भूमि सुधार, भूमि सुधार से संबंधित नौवीं अनुसूची है। ये अनुसूची आपकी प्रथम संविधान संशोधन, प्रथम संविधान संशोधन प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन के तहत भारतीय संविधान में जोड़ी गई थी। बात करें पांचवी अनुसूची, तो पांचवी अनुसूची जो है आपकी अनुसूचित जनजाति जो क्षेत्र होता है वहां प्रशासन के बारे में पांचवी अनुसूची में बताया गया है। भारत के संविधान में अनुसूचियों की संख्या कितनी है? तो भारतीय मूल संविधान में बात करें अनुसूचियों की संख्या जो थी वो थी आठ। भारतीय मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी। वर्तमान में भारतीय संविधान में बारह अनुसूचियां हैं। अगला क्वेश्चन है, नगर पालिकाओं की शक्तियां, प्राधिकार और उत्तरदायित्व किस अनुसूची के अंतर्गत आते हैं? तो नगर पालिकाओं की शक्तियां और प्राधिकार उत्तरदायित्व जो है आपकी अनुसूची बारह के अंतर्गत आती हैं। अनुसूची बारह के अंतर्गत नगर पालिकाओं की शक्तियां का वर्णन किया गया है। भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची खालिस्तान से संबंधित है। जो हमने पहला अभी क्वेश्चन देखा था कि सातवीं अनुसूची जो है केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन करती है, वो आपकी सातवीं अनुसूची है। भारतीय संविधान की किस अनुसूची में भारतीय गणराज्य की भाषाओं को शामिल है? कितनी भारतीय गणराज्य की भाषाएं जो है कौन सी अनुसूची में शामिल हैं? तो अनुसूची आठ में जो है आपकी भारतीय गणराज्य की मूल संविधान में चौदह भाषाएं शामिल थी। वर्तमान में बात करें, वर्तमान में आपकी बाईस भाषाएं जो हैं आठवीं अनुसूची में शामिल हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किस भाग में मूल अधिकार सन्निहित हैं? तो मूल अधिकारों की बात करें तो मूल अधिकार भाग तीन में जो है आपके दिए गए हैं। अनुच्छेद जो है आपके मूल अधिकारों के बारह से पैंतीस, बारह से पैंतीस जो है आपके अनुच्छेद वो मूल अधिकारों से संबंधित हैं। भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? तो यहाँ भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्यों का उल्लेख किया गया है? बात करें वर्तमान में तो वर्तमान में आपके मूल कर्तव्य है ग्यारह, ग्यारह मूल कर्तव्य हैं। और मूल संविधान के अंदर जो आपके मौलिक कर्तव्य नहीं थे, मौलिक कर्तव्यों को आपके जो बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत संविधान में जोड़ा गया था। निम्नलिखित में से कौन सा कर्तव्य भारतीय संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा नहीं जोड़ा गया था? नहीं जोड़ा गया था पूछा गया है इसके अंदर। भारत की प्रभुता, एकता और अखंडता की रक्षा करना उसका अक्षुण्ण रखना है, तो ये आपका मूल कर्तव्य जोड़ा गया था। छह से चौदह वर्ष की आयु के बीच के बच्चों की शिक्षा के अवसर प्रदान करना। ये जो है आपका मूल कर्तव्य जो आपका बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत नहीं जोड़ा गया था, ये आपका छियासीवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ दो के तहत भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। ये आपका जो है ग्यारहवां मूल कर्तव्य है। तो ये आपका राइट आंसर रहने वाला है। किस भारतीय प्रधानमंत्री के कार्यकाल में भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया था? तो मौलिक कर्तव्यों को जो है उन्नीस सौ छिहत्तर उन्नीस सौ छिहत्तर में भारतीय संविधान में शामिल किया गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। उस टाइम उन्नीस सौ छिहत्तर में जो आपकी इंदिरा गांधी है, श्रीमती इंदिरा गांधी जो आपकी भारत की प्रधानमंत्री थी। निम्नलिखित में से क्या वर्ष उन्नीस सौ पचास में अपनाए गए मूल भारतीय संविधान का हिस्सा नहीं था? तो भारतीय मूल संविधान का हिस्सा जो है आपके मूल मूल कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य जो है आपके वो नहीं थे। ये आपके बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में जोड़े गए थे। क्वेश्चन है, भारत के सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन कब किया गया था? तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय का उद्घाटन अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास को किया गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में प्रारंभिक दस मौलिक कर्तव्यों को कब जोड़ा गया था? तो अभी हमने देखा उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर जो आपके मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जो है आपके मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर मौलिक कर्तव्यों को जो आपके मूल संविधान के अंदर नहीं थे उनको जोड़ा गया था उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर। आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों।